नमस्कार मीत्रों आज को वीडियो में हम जानेगे कि CNC मशीन में जोग मौड का इस्तमाल केसे किया जाता है हाथ मीत्रों जोग मौड में हमें टूल को इंडेक्स कराना स्पीडल को रोटेट कराना कुलेंट को ओन ओफ करना ठीक है एक्सिस को मौड कराने के लिए डिफ्रेंस टाइप के वर्ट करने के लिए हम जोग मौड का इस्तमाल करेंगे जैसे के मान लेजिए हम यहां से जोग मौड का शिलेक्ट करते हैं ठीक है यहां आपको दिखा देगा हम अभी जोग मौड में है ठीक है अब हमें माल देते हैं M03 में Sh referendum को घुमों ना है तो यहां से हम qandel on करेगे तो यह हमारा स्पिडल खुम जाएगा यह से स्टोप कर सकते हैं यहां से उल्टा घुमाने लगा थि क्यान्य अब इस यह उंस स्पिडल को स्टोप भड़ देता है फिर हमारा Dynamic Effect को बन करना हो ठीक है यहाा से म AE और के तो हमाराहा क्लेंट यहां से चालू हो ajaेगा ठीक है मितरौ् यहां से Empire tools को index कराना हो ठीक है झाले टीन 8 तूल दिये जाते हैं से खमई कोई भी कुर्डैक्थ करा करके लिया नहों तो हम यहां से index कर सकते है tool को देखिए मित्रों ठीक है यह यहां आपको ठीक है फिर मित्रों tool को हमें कहीं आगे पिछे move कराना हो ठीक है जब हम insert बेलते हैं तो हमको tool को आगे ले आने के जरूराइब पड़ती है या फिर नंग ओपसाइट वोगेर लेने के लिए वर्क के पीछ के पास हमें टूल को ले जाना होता है तब हम छोगमुट का यूज कर सकते हैं ठीक है जैसे मित्रों हम यहां से एक्स मैनेस करेंगे तो हमारा टूल नीचे आएगा देखें हम रेपिट का यूज करके स्पीड को तेजी से नीचे ला सकते हैं देखें मित्रों अब हम जैट दबाएगे तो आँमारा टूल आगे चलेगा हाथो मित्रों आज के वीडियो में बस इतना है सिंसी से जूड़े सेटिंग ऑपरेटिंग एंड परग्रामिंग के रिलेटिड वीडियो देखने कलिए आज हमारा चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें धन्यवाद